करने वाले, सभी दुखों को हरने वाले हैं। सच्चे मन से भगवान श्री सत्यनारायण का व्रत करने, पूजा करने और कथा सुनने से निश्चित ही लाभ मिलता है। अगर आप भगवान सत्यनारायण का व्रत और पूजा करना चाहते हैं तो इसे आप कभी भी कर सकते हैं, लेकिन अगर आप इसे पूर्णिमा के दिन, संक्रांति के या फिर गुरुवार के दिन करते हैं तो बहुत सर्वोत्तम माना जाता है। व्रत के दिन आप स्नान करके पवित्र हो जाएं। अपने मंदिर में आसन पर बैठकर भगवान गणेश, माँ गौरी, वरुण देवता, विष्णु भगवान आदि समस्त इष्ट देवी देवताओं का ध्यान करके उनकी पूजा करें और यह संकल्प करें कि मैं सदा श्री सत्यनारायण भगवान की पूजा और कथा सुना करूंगी या सुना करूंगा। इसके साथ ही हाथ में फूल लेकर भगवान सत्यनारायण का ध्यान कीजिए। फूल, धूप, दीप, नैवेद्य, यज्ञोपवीत अर्पित कर भगवान सत्यनारायण से प्रार्थना कीजिए कि हे भगवान, मैंने जल, पुष्प आदि समस्त सामग्री पूरी श्रद्धा और विश्वास के साथ आपके चरणों में अर्पित कर दी है। अब आप इसे कृपा कर स्वीकार कीजिए। आपको मेरा बारंबार प्रणाम है। इसके बाद आप भगवान सत्यनारायण की इस कथा को पढ़ सकते हैं या सुन सकते हैं। पवित्र तीर्थ स्थल नैमिषारण्य में एक बार एकत्रित हुए आर्यावर्त के अट्ठासी हजार महर्षियों ने मुनि श्रेष्ठ श्री सूत जी से कहा, हे मुनिवर, कलयुग में मनुष्य वेद विधान और धर्म विरुद्ध आचरण करते हुए पापों की गठरी के बोझ तले दबता जा रहा है। इसलिए हे मुनिवर, मनुष्य के कल्याण के लिए कृपा कर कोई ऐसा उपाय बताइए जिससे मनुष्य को पुण्य लाभ हो और उसके जीवन की मंगल कामनाएं पूरी हो सकें। तब श्री सूत जी महाराज कहने लगे, हे ऋषियों, आपने विश्व कल्याण के लिए बहुत ही अच्छा प्रश्न किया है। अब मैं उस मंगलकारी व्रत का वर्णन करूंगा जिसके संबंध में एक बार नारद जी ने भी भगवान लक्ष्मी नारायण से पूछा था और उन्होंने नारद जी से जो कथा कही थी उसे अब आप सब भी चिंतामुक्त होकर सुनिए। नारद जी मानव के कल्याण की इच्छा से विभिन्न लोकों का भ्रमण करते हुए पृथ्वीलोक में जा पहुंचे। पृथ्वीलोक में अपने अपने कर्मों के अनुसार लोगों को दुखों से पीड़ित देखकर नारद जी बड़े परेशान हुए और मन में विचार करने लगे कि इन प्राणियों के दुख का निवारण कैसे होगा। जब वह कोई उपाय ना सोच सके तब तीनों लोकों के स्वामी भगवान श्री हरि विष्णु के सामने उपस्थित हो गए। वहां नारद जी ने श्वेत पूर्ण और चार भुजाओं वाले शंख, चक्र, गदा और पद्म से सुसज्जित देवों के देव भगवान विष्णु की स्तुति करते हुए कहा, हे भगवान नारायण, आप सर्वशक्तिमान और सृष्टि के पालन करता हैं। मनुष्य का मन और वाणी भी आपके गुणों का वर्णन नहीं कर पाती। आप सर्वश्रेष्ठ और सर्वोपरि हैं। आपका कोई आदि, मध्य और अंत नहीं है। मैं आपको नमस्कार करता हूँ।
इस प्रकार नारद जी द्वारा स्तुति किए जाने पर भगवान विष्णु मुस्कुराए और कहने लगे, हे मुनिवर, कृपा करके निसंकोच होकर अपने आने का कारण बताइए। तब नारद जी कहने लगे, पृथ्वी लोक पर जन्म लेने वाले मनुष्य अपने अपने कर्मों के अनुसार विभिन्न योनियों में रहते हुए अनेक दुखों से पीड़ित हो रहे हैं। हे त्रिलोकीनाथ, मुझ पर कृपा करके कोई ऐसा उपाय बताइए जिससे उनका दुख नष्ट हो सके और वे सुख संपत्ति का भोग करते हुए अंत समय में मोक्ष को प्राप्त कर सके। तब सृष्टि के पालनहार भगवान श्री हरि कहने लगे, हे नारद मुनि, अब मैं ऐसे व्रत का वर्णन करने जा रहा हूँ जिसे करने से विश्व के सभी स्त्री पुरुषों को पापों से मुक्ति मिल पाएगी। निर्धनता नष्ट होने से मनुष्य सुख संपत्ति के समुद्र में तैरता हुआ आनंद पूर्वक जीवन यापन करेगा। श्री सत्यनारायण भगवान का व्रत करने से और कथा सुनने से उनकी सभी इच्छाएं पूरी होंगी। कलयुग में मोक्ष प्राप्ति का एकमात्र यही उपाय है। नारद जी ने जब व्रत के लिए विधि विधान की जानकारी चाही तो भगवान श्री हरि कहने लगे, मनसा वाचा कर्मणा शुद्ध होकर मनुष्य भक्ति एवं श्रद्धा भाव से किसी भी दिन यह व्रत कर सकता है। नैवेद्य आदि भक्ति भाव से अर्पित कर ब्राह्मणों को भोजन कराकर दक्षिणा देनी चाहिए। इस प्रकार सत्यनारायण भगवान की आराधना करने से व्यक्ति के सभी कष्टों से मुक्ति मिल जाती है। धन संपन्न और सुखी होकर आनंद पूर्वक वह जीवन व्यतीत करता है। श्री सूत जी महाराज आगे कहने लगे, हे ऋषियों मुनियों, अब मैं आपको उस निर्धन ब्राह्मण की कथा सुनाने जा रहा हूँ जिसने श्री सत्यनारायण भगवान का सबसे पहले व्रत किया। श्री सत्यनारायण भगवान का व्रत करने से उस ब्राह्मण की निर्धनता दूर होने के साथ साथ उसके सभी कष्ट भी दूर हो गए। प्राचीन काल में वह निर्धन ब्राह्मण देवों की प्रिय नगरी काशी में रहा करता था। भिक्षा मांगकर वह किसी तरह अपना जीवन यापन कर रहा था। ब्राह्मण की दुर्दशा देखकर ब्राह्मणों से प्रेम करने वाले श्री सत्यनारायण भगवान ने एक दिन बूढ़े व्यक्ति के रूप में उसके पास जाकर बड़े आदर सम्मान से उससे पूछा, हे ब्राह्मण देवता, तुम इस तरह घर घर भिक्षा मांगकर अनेक कष्टों को सहन करते हुए ये कैसे जीवन यापन कर रहे हो? दरिद्र ब्राह्मण कहने लगा, हे मित्र, मुझे आय का कोई भी साधन प्राप्त नहीं है, इसी वजह से मैं भिक्षा मांगकर जीवन यापन करता हूँ। अगर आप मेरी निर्धनता दूर करने का कोई उपाय जानते हो तो मुझे अवश्य बताइए। निर्धन ब्राह्मण की बात सुनकर बूढ़े व्यक्ति ने कहा, हे मित्र, श्री सत्यनारायण भगवान की पूजा आराधना करने से तुम्हारी सभी मनोकामनाएं पूरी हो जाएंगी और तुम्हारे घर में धन संपत्ति की वर्षा होने लगेगी।
ब्राह्मण को व्रत करने की विधि बताकर सत्यनारायण भगवान वहां से आगे की ओर चल दिए और कुछ दूर जाकर अंतर्ध्यान हो गए। निर्धन ब्राह्मण ने बूढ़े व्यक्ति द्वारा बताए गए व्रत को करने का निश्चय कर लिया। उस रात उसे नींद नहीं आई। वह व्रत करने के बारे में ही सोचता रहा और रात भर श्री सत्यनारायण भगवान का ध्यान करता रहा। प्रातःकाल उठकर सत्यनारायण भगवान का व्रत करने का निश्चय करता हुआ निर्धन ब्राह्मण भिक्षा मांगने के लिए निकल पड़ा। उस दिन ब्राह्मण को भिक्षा में बहुत सारा धन मिल गया और घर लौटकर उसने आसपास के लोगों के साथ।